नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सोनल, आप देख रहे हैं सच बेधड़क। और आज सच बेधड़क पर हमारे साथ एक खास मेहमान यहाँ मौजूद है। उनसे मिलवाने से पहले एक बार आपको बता दूं कि उनका चूरू से बहुत पुराना रिश्ता रहा है और सिर्फ उनका ही नहीं बल्कि उनके दादाजी, उनके पिताजी और फिर वो सबसे ज़्यादा आप कहे तो यूथ में उनको ये मौका मिला कि वो बने सांसद। हमारे साथ मौजूद है राहुल कस्वां। आपका बहुत बहुत स्वागत है सच बेधड़क पर। सबसे पहले क्योंकि हर एक जनता का एक ही यही सवाल है कि आखिर BJP छोड़ आपने congress ज्वाइन करी है, इसके पीछे का आपका क्या एम रहा है? क्योंकि टिकट कटा वो हम सब जानते हैं, लेकिन आप इतने सालों से BJP के साथ रहे हैं, आप निर्दलीय भी खड़े हो सकते थे, लेकिन आखिर congress ही क्यों?
देखिए, लैक ऑफ कम्युनिकेशन बहुत बड़ा एक इशू है। It has been 33 years हम इस पार्टी के अंदर रहे। मेरे फादर ने 1991 में BJP ज्वाइन की थी और तब से लेकर हम कंटिन्यूएशन के अंदर uh, इस पार्टी में ही थे। और हम हमारी जो थॉट ऑफ Politics है बहुत डिफरेंट है। हमारी यूएसपी हमेशा कनेक्ट विद पीपल रही है और हमने उसी तर्ज के ऊपर अपनी Politics करी। We were always grounded. हमने कभी भी लाइफ में हमारी ज़्यादा महत्वाकांक्षाएं नहीं थी कि भी हमें ये वाला पद चाहिए, हमें ये बनना है, वो नहीं बनना है। और जिन सर्कमस्टांसेस के अंदर एक व्यक्ति विशेष के कहने से पार्टी ने ये फैसला लिया, उसके बाद कम्युनिकेशन बिल्कुल ही बंद कर दिया। मैं, मैंने सेकेंड ऑफ मार्च के बाद में मैंने ट्वीट भी किया था। उस ट्वीट के बाद मैंने कई बार कॉल्स भी किए पार्टी के अंदर स्टेट लीडरशिप को, पर कोई जवाब नहीं आने के कारण और आठ तारीख के बाद में जिस तरीके से मेरे लोगों की जो भावनाएं निकल के आई जब मैं मेरे घर गया था, तो मुझे और congress के ने मुझे अप्रोच किया तो मुझे बेटर ऑप्शन लगा और मेरी पब्लिक की फीलिंग्स के अकॉर्डिंगली मैंने फैसला लिया और आज congress के प्रत्याशी के रूप में मैं सांसद का चुनाव लड़ रहा हूँ।
चूरू लोकसभा सीट सबसे हॉट सीट मानी जा रही है। इसको लेकर बहुत से यहाँ पर दावे सामने आ रहे थे और आपके ऑपोजिट में जो खड़े हैं उनको लेकर भी, क्योंकि वो नए चेहरे हैं, पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं और आपको बहुत साल हो गए चुनाव लड़ते हुए, एक एक्सपीरियंस आपके पास है, क्या लगता है कि इसका फ़ायदा आप उठा सकते हैं? साथ ही जिस जनता के पास आपने जिस जनता के लिए इतने सालों से काम किया है, आपके पिताजी ने काम किया, आपके दादाजी ने काम किया है, क्या वो जनता आपको नई पार्टी के साथ स्वीकार करेगी? क्योंकि पुराना चेहरा आप दूसरी पार्टी का रहे हैं, लेकिन अब एक नई पार्टी में आ गया।
देखिए, अगर आप ट्रेडिशनली अगर आप, आप रिजल्ट्स को के डेटा को आप चेक करोगे तो कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर जब भी एमएलए इलेक्शंस हुए तो BJP की परफॉर्मेंस एंड congress की परफॉर्मेंस में दिन रात का गैप आया the moment we came to MP elections. तो जो लोगों की जो लोगों ने वोटिंग का पैटर्न है वो चेंज हो जाता है। और हमारी जो यूएसपी जैसे मैं बताया कनेक्ट विद द पीपल रही है और फादर ने बड़ी साफ सुथरी और शुद्ध Politics करी है। हमने कभी द्वेषता से किसी राजनीति नहीं करी। तो जो ये ट्रांजिशन पीरियड था from one party to another वो बहुत स्मूथ था और बहुत इनवाइटिंग था पब्लिक एट लार्ज में के साथ साथ हमारी लीडरशिप जो थी congress की, वो उनकी एक हैप्पीनेस का लेवल हाई था, उनके अंदर जोश था और उन्होंने हमें बहुत खुले मन से स्वीकारा है। सो जो, जो हमने इतनी हार्ड वर्क लास्ट 33 इयर्स में करी फादर ने, स्पेशली मेरी तो 10 साल की है, वो 33 इयर्स की हार्ड वर्क आज पे करती हुई नज़र आई और लोगों ने बहुत खुले मन से स्वीकारा है। congress पिछले 33 इयर्स में यहाँ से जीत भी नहीं पाई एज ए सांसद, तो उनके मन में एक वो फीलिंग भी कार्यकर्ताओं में ये रही कि बी we can, हम जीत सकते हैं और आप हमारे साथ आए हो। तो जो आपका नेचर होता है वो नेचर आपको कहीं ना कहीं लाइफ में पे करता है। मुझे लगता है 33 साल का जो एक हार्ड वर्क और जो कमिटमेंट हमने Politics को दी थी, वो कमिटमेंट आज हमारी पे कर रही है। जो रिलेशनशिप हमने बिल्डअप की लोगों के साथ में, कम्युनिकेशन जो हमारा बहुत स्ट्रांग था पब्लिक एट लार्ज के साथ, वो आज ट्रांजिशन पीरियड के अंदर भी आने के बाद में महसूस नहीं होता कि हम किसी दूसरे घर में आए हैं। तो कार्यकर्ता हों चाहे नेतृत्व हो congress का, बहुत खुले मन से और पॉजिटिव अप्रोच के साथ में हमारे साथ लगा हुआ है। मुझे कुछ भी ऐसा महसूस अभी होता नहीं। और पब्लिक में फीलिंग इस बात की है कि हम देखिए, एक तो इतना लंबा ये एक सफ़र है कि इस सफ़र को आप किसी भी एंगल से छोटा नहीं मान सकते, because 340 kilometre long constituency के अंदर घर में कोई एक मेंबर नहीं, हम तीन तीन मेंबर Politics करते हैं। तो फादर लगते हैं, मदर लगती है, मदर खुद एमएलए रह चुकी हैं, प्रधान रह चुकी हैं, she has, उन्होंने बहुत से पोर्टफोलियोज होल्ड किए हैं। तो वो लोगों के सुख में दुख में जाना, कनेक्ट बनाना, आपकी एक इमेज कैसे क्रिएट होती है, पर्सनालिटीज़ बनती है पर इमेज क्रिएशन में टाइम लगता है। और हमारी इमेज को फादर ने जो क्रिएट किया है उसकी हमें आज बहुत ज़्यादा हेल्प मिल रही है और पब्लिक में बहुत अच्छी एक हैप्पीनेस है और कार्यकर्ताओं में जोश है।
क्योंकि आपने कहा 33 साल से congress नहीं जीत पाई है, इस बार आप कितने कॉन्फिडेंट कि congress इस बार खाता खोल पाएगी? क्योंकि लगातार पिछले दो चुनावों से देखा गया BJP ने दो बार चुनाव जीता है, 25 में 25 सीटें आई है। इस बार आप कैसे कह सकते हैं अपने क्षेत्र के लिए कि यहाँ पर आप जीत, जीत जाएंगे?
देखिए, हम कम्पीट किससे कर रहे हैं? आप कम्पीट देखिए, हमारा खुद के एक हार्डवर्क है, हमारी कनेक्ट विद पीपल है, हमारा एक हॉनेस्टी का जीवन रहा है, हमारे पर आज तक भी कोई एक इल्ज़ाम लगा नहीं पाया, ना हमने कभी वो ऐसा करेक्टर अपना बनने दिया। हमने लोगों के साथ कनेक्ट में रहे हैं और इतने सालों की जो कनेक्शन हो जाती है, तो हमारा तो कंपटीशन उन लोगों के साथ में जिनका तो कोई योगदान ही नहीं है भी, वो एक ब्रांड नेम के ऊपर चुनाव लड़ रहे हैं, आज तक तो गांव में भी नहीं पहुंच पाएंगे। हम तो पूरी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर हर पंचायत में पहुंच चुके हैं। हमारे 3 दिन के टूर बचे, हम सब जगह पहुंच गए, मदर पहुंच गई, मैं पहुंच गया, जब फादर पहुंच गए, एंड पीपल नो देम। एक आप जाके सिंपली किसी गांव में खड़े होकर भाषण देते हो तो वो कनेक्ट नहीं होती, वो सुनते हैं फिर लोग भूल भी जाते हैं। पर जिस गांव में आप जाते हो वहाँ पे 10 चेहरे 15 चेहरे आपको जानकार मिल जाते हैं, उसका बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है। और हम ये मानते हैं कि इतना जो हमारी एक जर्नी रही है पॉलिटिकल, उसका हमें बहुत बड़ा बेनिफिट मिलेगा। और मैं तो ये मानता हूँ कि जीत तो बहुत होनी ही होनी है और श्योर एंड शॉट होनी है। लोगों का हमें बहुत स्नेह और प्यार मिलता है और मिल भी रहा है इस चुनाव में। और इस चुनाव में लोगों ने इस बात की एक गांठ बांधी हुई है कि कोई एक व्यक्ति कैसे फैसला करेगा प्रजातंत्र में। ये तो पब्लिक एट लार्ज की जो का हक है, एक वोटिंग राइट उनके पास में है, किसको चुनना किसको नहीं चुनना कोई एक व्यक्ति डिसाइड नहीं कर सकता कि कौन बनेगा कौन नहीं बनेगा। और टिकट के जरिए पार्टीज़ के लूप होल्स ढूंढकर लोगों ने मैनिपुलेटिव कर दिया है। पार्टी की जहाँ तक बात की जा सकती है, इन लोगों की जो सोच रही उससे पब्लिक में बहुत बड़ा रिसेंटमेंट है, उसका इम्पैक्ट आपको नाइनटीन्थ को दिखेगा ज़रूर।
आपने एक इंटरव्यू में कहा था कि पीएम मोदी को चूरू क्षेत्र के बारे में नहीं पता कि आखिर चल क्या रहा है चूरू क्षेत्र में। क्या कहते हैं आप इस पर कि क्या उनको वाकई नहीं मालूम कि आखिर इस पूरे क्षेत्र में क्या चल रहा है, इसलिए उन्होंने टिकट काटा?
नहीं, मैंने मेरा वो स्टेटमेंट किस रूप में देखा मुझे नहीं पता। मुझे, मैंने कहा कि ये स्टेट लीडरशिप की जिम्मेदारी है। आज अब स्टेट को हेड करने वाले व्यक्ति की जिम्मेदारी ये होती है कि वो पार्टी के हर कार्यकर्ता की बात को सुने, समझे। कोई किसी की नाराज़गी है, कोई रिसेंटमेंट है, कुछ गुस्सा है या कुछ कोई शिकायत है, तो उस उनकी जिम्मेदारी है उस उसको वो एक प्लेटफॉर्म क्रिएट करें और कम्युनिकेशन को क्रिएट करें। आज जो स्टेट लीडरशिप थी टोटल फेलियर के ऊपर है। मैं फर्स्ट ऑफ जनवरी को मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर मीटिंग ले रहा हूँ कलेक्टर के ऑफिस में, दिशा की मीटिंग मेरी छः घंटे चली। मैं मेरे इतना कॉन्फिडेंट था कि मैंने इतना अच्छा, हमने ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ से ऊपर के काम कराए हैं कॉन्स्टिट्यूंसी में लास्ट टेन ईयर्स में। We were, हम we are leading in couple of schemes जहाँ पे हम बहुत बेहतरीन पोजीशन में थे स्टेट के अंदर। आप एक व्यक्ति कहता है और उसके कहने से आपने कम्युनिकेशन ही बंद कर दिया और आपने जाके इतनी गलत पिक्चर दिल्ली में शो करी, क्योंकि दिल्ली के अंदर कोर कमेटी में पाँच सौ तैंतालीस सीटें बढ़ती हैं। एक एक सीट का क्या हिस्ट्री है क्या नहीं, किसी ने क्या मिसगाइड किया है। अगर मुझसे बात भी करी होती तो मुझे कोई इस बात का कोई मलाल भी नहीं होता। मुद्दा टिकट का है ही नहीं, मुद्दा तो बात का है। टिकट तो मेरी मदर की टिकट थी तो दो हज़ार तेईस के जनरल एम एल इलेक्शंस की। हमने लास्ट 47 ईयर्स से कंटिन्यूस इलेक्शन कंटेस्ट किया है, चाहे इंडिपेंडेंट रहे हों चाहे पार्टी में रहे हों। हम लूज़ करते गए पर हमने हमारे लोगों को भी साथ नहीं छोड़ा। पार्टी ने एक बार कहा कि आप कोई चुनाव नहीं लड़ना, हम एक घर में दो टिकट नहीं देंगे। मैंने उफ तक नहीं करी और मैंने उन लोगों को पार्टी ज्वाइन कराई जिनके सामने हमने चुनाव लड़ा है 45 ईयर्स तक, और उन लोगों को टिकट दिलाने का काम किया ताकि पार्टी मजबूत हो। मुद्दा टिकट का नहीं है, मुद्दा आप कैसे ऐसे व्यक्तियों के कहने से लोगों को ट्रीट करते हो। रिस्पेक्ट होती है इंसान की, कोई एक वैल्यू होती है। हमारे कार्यकर्ता हैं, तैंतीस साल का एक सफ़र आपने एक झटके में पार्टी से बाहर निकाल दिया और कोई बात करने को भी तैयार नहीं, तो वो एक गुस्सा, एक सफोकेशन तो पब्लिक को है ही है। और उसका ही, उसी की आवाज़ बन के मैं, मैंने एक स्ट्रॉन्ग स्टेप लिया है कि मैं।
पब्लिक से ज़्यादा सफोकेशन ये आपको है,
देखिए, मुझे तो ये, ये बात मेरे फादर ने वसुंधरा जी को 15 साल पहले कह दी थी कि it will be tough for us to stay with mister Rajendra Rathore in BJP because the way ही, उनकी जो पॉलिटिकल सोच है, जो टेम्परामेंट है, वो बिल्कुल पेसिमिस्ट है, नेगेटिव सोच के लोग हैं वो। उनका न कभी डेवलपमेंट को भी उनका एजेंडा रहा नहीं, इसीलिए आप कभी चूरू में देखोगे तो उनके पास में एक भी बिग टिकट प्रोजेक्ट नहीं है 33 साल के सफ़र में गिनाने को कि मैंने ये बना के दिया है। एक आरओबी बनाया है, उसको भी तोड़ना पड़ेगा, उसकी कंस्ट्रक्शन क्वालिटी बहुत पुअर थी और पिछले 7 साल से उस पर ट्रक नहीं चल चल सकते। तो उनका जो, उनका लेवल ऑफ थिंकिंग डिफरेंट है, मेरा लेवल ऑफ थिंकिंग बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, इसीलिए प्रॉब्लम थी। पर मैडम का था कि मैडम बैलेंस करती थी सिस्टम को, अब लीडरशिप ऐसी है जो बैलेंस करने में कामयाब नहीं हुई।
आपको लगता है कि आपने चूरू क्षेत्र में हर एक विकास का काम करा है, हर एक पैमाने पर जनता के लिए?
देखिए, मैं कभी भी इस लेवल पे थॉट मेरा है ही नहीं, मैं विकास को इस तरीके से सोचता भी नहीं हूँ। मैं एक बात मानता हूँ कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर सम थर्टी, थर्टी प्लस कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं। हर मिनिस्टर के, मिनिस्ट्री के पास में अपना बजट होता है, अपनी स्कीम होती है, अपनी पॉलिसी होती है। मैंने हर मिनिस्ट्री के बजट को टच करने की कोशिश करी है। हाईवेज़ में 2500 करोड़ के मेरे वर्क चल रहे हैं या कंप्लीट हो चुके हैं। रेलवे में मैंने 3200 करोड़ के ऊपर से काम कराए हैं। हमने स्कूल्स के अंदर नाबार्ड और समसा की स्कीम से 850 कमरे बनाए हैं। हमारे पास वर्ल्ड क्लास सिंथेटिक ट्रैक है जो पूरे राजस्थान में आज भी एक ही है और इंडिया में 5 है जो ओलंपिक एसोसिएशन द्वारा सर्टिफाइड हैं। हमारे बीमा के अंदर 7800 करोड़ का क्लेम डिसबर्स कराया जो पूरे राजस्थान में नंबर 1 पे चूरू है और इंडिया में नंबर 3 पे है। हर डिपार्टमेंट को टच करके हम डेवलपमेंट को लेके आए हैं। 20,000 करोड़ ऑफ वर्थ के हमने development work government of India से डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे में एग्जीक्यूट चूरू लोकसभा क्षेत्र में करवाए हैं। So development was our agenda और 98% हमारी अटेंडेंस है। Above the average debates questions raise किए पार्लियामेंट के अंदर। So I think my bag is full.
क्योंकि आप मैदान में उतर रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, क्या कुछ चुनावी मुद्दे आपके होने वाले हैं इस चुनाव में?
प्रजातंत्र के अंदर प्रजा फैसला करेगी कि आने वाला नेतृत्व किसका होगा, कोई काका फैसला नहीं करेगा। और काका का यही सबक सिखाने के लिए जनता मन बना चुकी है। चूरू की जनता से, चूरू की इस चुनाव से इस बात का आगाज़ होगा कि आप नहीं, जनता फैसला करती है। हम कितने नेतृत्व, कितने लीडर्स हम BJP के अंदर थे जो 25 एमपीज बन के आए, जिनका फील्ड पे प्रेजेंस थी। फील्ड के लोगों को जब तक हम आगे अपलिफ्ट नहीं करेंगे, हम एक डेवलपिंग नेशन है। प्राइम मिनिस्टर भी कहते हैं कि डेवलप होंगे 2047 में। इसका मतलब कि we need leadership on each and every day of life. Public को रोज़ चाहिए वो लीडरशिप, ताकि कभी पटवारी का कुछ होगा, कभी कोई तहसीलदार का कुछ होगा, कभी पुलिस में एफआईआर दर्ज नहीं होगी। आप सिटी में नहीं रह रहे हो, ये गांव में जो स्ट्रगल कर रहा है, जहां हर एक व्यक्ति अपना खेत छोड़ के अपने बच्चों को पढ़ाता है, पढ़ा के कुछ बनाना चाहता है, उसकी स्ट्रगल के अंदर उसको अपना नेतृत्व चाहिए। जो फील्ड को नहीं जानेगा वो कभी भी लीडरशिप क्रिएट नहीं कर पाएगा।
हम वहाँ जाके खाली बैठ जाएंगे और यस सर करेंगे चलेगा नहीं। फील्ड का ही हमारी यूएसपी रही है, उसी यूएसपी से इतना लंबा जर्नी हमने पॉलिटिक्स में, अ, हम निकाल पाए हैं। एक बार बनना आसान है, दो बार बनना आसान है।
लेकिन जनता के बीच आप गए होंगे ना, आपने उनसे मुद्दे तो जाने होंगे कि आखिर किस बात से क्या परेशानी है जिसमें आप उनकी उन परेशानियों को दूर कर सकते हो, चाहे बिजली हो, पानी की समस्या हो, ऐसी तमाम समस्या है जो लोग अभी भी।
देखिए जी, मैं, मैंने आपको बताया, मैं हर काउंट पे हम वर्क कर रहे हैं। मेरा, मुझे नहीं लगता एज अ सांसद, शायद अगर मैं गलत नहीं हूँ कि मेरा कोई से भी ऐसा काउंट है या ऐसा कोई डिपार्टमेंट है या ऐसा कोई सब्जेक्ट है जिसके ऊपर आज चूरू में काम नहीं चल रहा हो। इलेक्ट्रिसिटी की बात करेंगे तो हम R D S S scheme थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, पहली मीटिंग राजस्थान के अंदर chairmanship of member of parliament में डिस्ट्रिक्ट में हमने करी। 300 करोड़ प्लस का हम इलेक्ट्रिसिटी के इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत कर रहे हैं, उस पर हम काम कर रहे हैं। जे जे एम हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसी में हर डिस्ट्रिक्ट हर तहसील में चल रहा है, लिविंग तारानगर, जिसका 850 करोड़ टेंडर अभी लगना बाकी है। आप रोड्स की बात करोगे, पी एम जे एस वाई की रोड्स हम कंप्लीट कर चुके हैं। हमारे सी आर आई एफ की रोड्स लगभग हमारी कंप्लीट है। मेरी डिस्ट्रिक्ट में एक भी रोड एम डी आर नहीं बची हुई जो 7 मीटर से कम चौड़ी हो। सेतु बंधन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्कीम लॉन्च करी। जिस दिन स्कीम लॉन्च हुई थी उससे पहले ही मैंने मेरी डी पी आर्स बनवा ली थी। राजस्थान के अंदर 14 आर ओ बी सैंक्शन हुए सेतु बंधन स्कीम के अंदर। चूरू अकेले में हम 3 लेके आए 165 करोड़ के। पूरे राजस्थान में 14 हुए हैं। लोग कह तो देते हैं कि सरकारों ने काम करवाए हैं, पर पैशन होता है, जब जज्बे से आप काम करते हो तो काम का रूप अलग निकल के आता है। 14 सैंक्शन हुए, 3 हम लेके आए। वर्ल्ड क्लास सिंथेटिक ट्रैक आया तो एक चूरू में ही आया। और day boarding centre, Khelo India centre जब बने बच्चों को खेलों को प्रोत्साहन देने के लिए, पूरे इंडिया में 65 की फर्स्ट लिस्ट आई थी, उस 65 में से 4 अकेले चूरू में लेके आए थे हम। हैंडबॉल का लड़कियों का लेके आए, हॉकी का लड़कियों का गाजूवास, जो कितनी लड़कियां पिछले 4-5 सालों में इंटरनेशनल नेशनल खेल चुकी हैं। एथलेटिक्स का राजगढ़ में टेबल टेनिस के बच्चे हमारी टीम खेलती है चूरू के अंदर है। तो we have been working. आज इलेक्ट्रिसिटी हो, वाटर हो, रोड्स हो, एन हमारा जो भी आप डेवलपमेंट की बात का पैमाना देखोगे, हम हर किसी न किसी चीज़ को टच कर रहे हैं and we are doing good. और मैं समझता हूँ इस पैम, और आज भी बहुत से पेंडिंग वर्क है, हमने शुरुआत कर दी है। सी डेवलपमेंट कभी रुकता नहीं, चलता रहता है वो। आज कुछ डिमांड है, फिर कुछ डिमांड बढ़ जाएगी। मैं आपको मैं रेलवे का एग्जांपल देता हूँ जो आपको समझ में आएगा। जिस दिन मैं एमपी बना था उस दिन मेरे, अ, सेक्शन, अ, 3 सेक्शंस का ब्रॉड गेज कन्वर्जन नहीं हुआ था। We con-, we got it converted from metre gauge to broad gauge. उसके बाद हमने पूरे के पूरे ट्रैक को एक साथ 700 एंड, uh, किलोमीटर्स के ट्रैक को 721 करोड़ के टेंडर से पूरा स्ट्रक्चर को इलेक्ट्रीफाइड कर दिया। 29 न्यू ट्रेन चलाई जो आज तक हिस्टोरिकल है। चूरू से आप बॉम्बे, कलकत्ता, आप Hyderabad, Ahmedabad, wherever you say you can go to any big city from Churu right now. Otherwise पहले हमको जाना पड़ता था जयपुर या दिल्ली। उसके बाद हमने इलेक्ट्रीफाइड कर लिया, ट्रेन चलवा दी। अब हम उस लेवल पे आ गए हैं जहां हम ट्रैक्स को डबलिंग कर रहे हैं। चूरू से रतनगढ़, रतनगढ़ से सादुलपुर, 2 ट्रैक्स 1000 करोड़ की लागत से डबलिंग का काम चल रहा है। मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी के 5 स्टेशंस अमृत भारत में आए हुए हैं।
Sujangarh, Ratangarh, Churu, Hadalpur and Gogamedi. So we are doing good in each and everything. तो ये चलता रहेगा। अभी हम दो दो बाईपासेस की बात कर रहे हैं, काइंड ऑफ रिंग रोड है for Rajgarh and Churu city. So my what I think is कि मैंने डेवलपमेंट को प्रायोरिटी रखते हुए हमने काम किया है और आज तक कभी भी कास्टिज्म के बारे में बात नहीं करी। आज मिस्टर हमारे जो काका जी हैं वो तो इल्ज़ाम लगाते हैं 22 दिन के अंदर।
लेकिन congress तो जातिगत जनगणना की बात करती है ना, वो तो कहती है कि हर एक पैमाने पर।
देखिए, जातिगत जनगणना किस बेनिफिट के लिए अलग बात है, पर taking a political advantage for that is different story. मैंने आज तक मेरे मुंह से कभी ये नहीं कहा कि मैं ये हूँ या मैंने किसी जाति, मेरे सामने दो दो बार माइनॉरिटी कैंडिडेट आए हैं, मेरे फादर के सामने भी congress से और, अ, मेरे सामने भी। हमने कभी भी इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर आपसी भाईचारा कभी बिगाड़ा नहीं, कभी भी लूज टॉक नहीं करी, कभी बैसाखियों की जरूरत नहीं पड़ी। कॉन्फिडेंस था अपने आप के ऊपर, अपने काम के ऊपर, अपने व्यवहार के ऊपर। और ये लोगों को, ये लोग आज इतना गंदा और इतना घटिया बोल रहे हैं, उनको जब वक्त पे आने पे पब्लिक जवाब देगी।
एक आखिरी सवाल, क्योंकि BJP का मिशन 25 है और congress लगातार उस हैट्रिक को तोड़ने की कोशिश कर रही है, क्या लगता है आपको इस बार congress हैट्रिक तोड़ पाएगी, अपना पैर जमा पाएगी राजस्थान में वापस?
101 चूरू से शुरुआत होगी, 100% टूटेगा और चूरू जीतेगी congress, और इसका इम्पैक्ट आपको शेखावटी बेल्ट और, और वेस्टर्न पार्ट ऑफ राजस्थान में नजर आएगा, बेहतरीन तरीके से नजर आएगा। ये मेरी आज की भी बात आप रख लेना। पब्लिक में बहुत भारी रिसेंटमेंट है। पब्लिक के अंदर हम अपनी डेमोक्रेसी में सबसे बड़ी हमारी ताकत लोकतंत्र में हमारे वोट की थी, उस ताकत को कोई ले नहीं सकता। अगर वो चली गई और पब्लिक इस चीज़ को फील करती है कि ये ताकत चली गई और लोग हमारे फैसले करने लग गए, तो कल को हमारा होना ना होना बराबर हो जाएगा।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया सच बेधड़क के साथ जुड़ने के लिए।
Thank you very much.
तो ये थे राहुल कस्वां हमारे साथ, जो कि इनको congress ने चूरू लोकसभा सीट से उम्मीदवार उतारा है और कहीं ना कहीं ये कह सकते हैं एक बगावी तेवर भी यहाँ देखे गए हैं इनकी तरफ से, और लगातार देखना होगा क्योंकि चूरू पारिवारिक सीट रही है, क्या वापस ये सीट चला पाते हैं, वापस ये सीट पा पाते हैं, देखना बहुत आगे इंटरेस्टिंग भी होगा क्योंकि चुनाव इस बार बहुत ही अलग अंदाज में देखे जा रहे हैं। तो बाकी देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए सच बेधड़क के साथ। नमस्कार।